जय हिंद एवरीवन, सभी को जय हिंद। अब बात करेंगे दोस्तों two A S C Bengaluru south हो या नॉर्थ हो या कहीं का भी हो, ठीक है दोस्तों। अगर आप इकतालीस F D two A S C या किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हो, आप सभी को जय हिंद भाई, दिल से सैल्यूट है मेरे दोस्तों को, मेरे प्यारे भाइयों को। अब बात करेंगे दोस्तों two A S C centre Bengaluru के बारे में 2022 के बारे में। इंडियन आर्मी की सबसे बेस्ट वैकेंसी है दोस्तों, और इस वैकेंसी में कम से कम 500, जी हाँ दोस्तों 500 पदों पे ये वैकेंसी निकल के आई थी दोस्तों। ओके, 100 अलग और 400 अलग, चाहे आपने किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई किया हो, 400 पोस्ट के लिए अप्लाई किया हो, चाहे आपने 100 पोस्ट के लिए अप्लाई किया हो, ठीक है। तो उसके बारे में हम बात करेंगे। अब मैं बता दूं, बहुत ज़्यादा कैंडिडेट के मैसेज आ रहे थे कि भाई मेरा था कहाँ पे, मेरा राजस्थान में आया है, मेरा हरियाणा में आया है, मेरा पंजाब में आया है, मेरा यूपी में आया है। तो सभी के पास कॉल लेटर आ गए थे, ठीक है। और वो क्या डेट थी उनकी, वे डेट थी तेईस तारीख थी, ठीक है। किसी की तेईस तारीख थी, किसी की तेईस तारीख थी और किसी की तीस तारीख थी। तो ये डेटें निकल के आई थी दोस्तों। अब मैं बता दूं, अगर आपका, अगर आपका इनमें से, जी हाँ दोस्तों, इनमें से कोई भी सेंटर हो, अगर आपका इनमें से कोई भी सेंटर हो, चाहे आपका झारखंड में किसी भी कैंट में आपका कॉल लेटर आया हो, ठीक है, जबलपुर में किसी भी कैंट में आपका कॉल लेटर आया हो, ठीक है, चाहे आप जबलपुर के हो, चाहे आप महाराष्ट्र के हो, चाहे आप देहरादून के हो, बहुत ज़्यादा एक ही मैसेज आ रहा था। अब जो मेरा जो सेंटर है, ऑफिशियल नोटिस मैंने आपको बताया था, बहुत ज़्यादा मैसेज क्या आ रहे थे, एक ही बात को लिख के आ रहे थे, जो ये भर्ती है भाई, ये जो भर्ती निकल के आई है, इसका जो प्रोसेस है अब कहाँ पे होगा। मैं बता दूं भाई, इम्पोर्टेंट है सभी के लिए, बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो रहे थे। admit card जारी हो गया है, न्यू admit card भी आपको दिखाने वाला हूँ विद प्रूफ डेट के हिसाब से। बहुत ज़्यादा मैसेज आ रहे थे क्या सभी का एग्जाम सेंटर चेंज हो गया है, तो उसके बारे में हम बात करेंगे दोस्तों। ओके, तो सबसे पहले आपको कॉल लेटर दिखा देता हूँ। देखिए फ्रेंड, ये जो admit card है ये एक कोई दोस्त का है, ठीक है, तो उन दोस्त ने हमें शेयर किया है, तो उनका बहुत बहुत धन्यवाद। यहाँ पे आपको फ़ोटो लगा आएगा, फिर यहाँ पे आपकी मोहर लग आएगी। कई दोस्त बोलेंगे कि हमने तो एक ही फ़ोटो अटैच किया था, लेकिन क्या हमारा admit card आएगा कि नहीं आएगा? भाई सभी का admit card आएगा, ठीक है। तो इसमें क्या लिखा हुआ है, ये न्यू कॉल लेटर आया है दोस्तों, ठीक है। आपके पास मैसेज भी आ गया होगा, अगर मैसेज नहीं आया तो कॉल आ गया होगा, कॉल नहीं भी आया है। देखो जो भी सेंटर आए थे आपके, किसी का पठानकोट आया था, किसी का जलंधर कैंट आया था, तो किसी का कहीं पे आया था। तो बहुत ज़्यादा मैसेज इसी बात को लेके आ रहे थे, ठीक है। तो अब जो इनका रिटर्न टेस्ट होने वाला है, you are request for report at ASC centre and college Bengaluru, written test जो इनका रिटन टेस्ट होने वाला है वो कहाँ पे होने वाला है, ASC centre, ASC centre college Bengaluru में इनका एग्जाम सेंटर रखा गया है दोस्तों। अब जो ये लड़का है, बहुत ज़्यादा एक ही मैसेज आ रहा था आप सभी का, इसमें मैं आपको डेट भी दिखा देता हूँ। यहाँ पे इनका कुक पोस्ट का है, कुक ट्रेड आप देख सकते हो, जो कुक ट्रेड थी, ठीक है, बहुत ज़्यादा मिस्टेक थी उसमें और रोल नंबर भी नहीं आए थे, ठीक है। अब जिनका admit card नहीं आया उनका भी admit card 100% आएगा, ठीक है, उनका भी admit card 100% आएगा फ्रेंड, टेंशन नहीं लेने का, पक्का आएगा भाई, क्योंकि उनके पास लिस्ट है, उसके हिसाब से ये कॉल लेटर भेज रहे हैं। ओके, क्योंकि उसमें जब लेटर भेज रहे थे उसमें बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही थी, लेकिन अब क्या हो गया, पूरा महीना पड़ा है, इस वजह से पूरा महीना पड़ा है, तो आप सभी के पास कॉल लेटर आ जाएंगे। लास्ट कब तक आएंगे मैं वो भी आपको बता देता हूँ, बीस, बीस फरवरी लास्ट है दोस्तों, उसके बाद आपके कॉल लेटर नहीं आएंगे, ठीक है। फिर भी कुछ कुछ दोस्तों के आते रहेंगे जिनके रुक जाएंगे, ठीक है। तो इनका जो कुक का कॉल लेटर है, इनका जो ट्रेड है कुक ट्रेड है, और इनकी जो रिपोर्टिंग है, एग्जाम है, सबसे पहले इनका क्या होने वाला है, एग्जाम होने वाला है, पेपर होने वाला है, जो कि 26 फरवरी 2022 को होने वाला है दोस्तों। कब होने वाला है? 26 फरवरी 2022 को होने वाला है, जो कि सुबह 10 बजे से लेके 12 बजे तक एग्जाम होने वाला है। ओके, अब यहाँ पे सेंटर भी देख सकते हो, सुबह इनको 7 बजे रिपोर्ट करना है। कब? सुबह 7 बजे मॉर्निंग में इनको रिपोर्ट करना है दोस्तों। ओके, जो इनकी लोकेशन है, टेस्ट की लोकेशन है, यहाँ पे देख सकते हो, Gill stadium ASC centre south Bengaluru में होने वाली है। ओके, जो रिपोर्टिंग लोकेशन है, नंबर 4 नंबर गेट है ASC centre college Bengaluru का। ओके, वहाँ पे इनको रिपोर्ट करना है दोस्तों। ओके, अब इसमें क्या करना है, इनको पुराना admit card है, जो नए स्टूडेंट हैं जिनका नया admit card है, सिर्फ एक ही admit card आया है, तो वो क्या करें, उनको सिर्फ एक ही admit card लेके जाना है, वरना उनको क्या-क्या लेके जाना है, एक पुराना admit card लेके जाना है, दूसरा आधार कार्ड लेके जाना है ओरिजिनल, तीसरा आपकी मार्कशीट लेके जानी है। ओके, तो ये तीन चीज़ें ज़रूर लेके जाना है दोस्तों, ठीक है, जितने भी कैंडिडेट हैं। ओके, और कई दोस्त बोल रहे थे कि ये जो हुआ है ये इनका मैं बता दूं, और पेन, पेन भी लेके जाना है दोस्तों, ठीक है, पेन भी लेके जाना है रिटन टेस्ट के लिए, और आरटीपीसी रिपोर्ट भी ज़रूर लेके जाना है दोस्तों, ठीक है। इसमें लिखा तो नहीं हुआ लेकिन प्रॉब्लम कर सकते हैं, यहाँ पे ओरिजिनल साइन भी देख सकते हो। ओके, जो इन्हीं कैंडिडेट का है यहाँ पे देख सकते हो, इनका जो ये वाला बैकग्राउंड है फोटो, वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ, ठीक है। इनकी शर्ट का भी कलर देख सकते हैं। ओके, यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, इनका जो ये admit card था, इनका जो एग्जाम सेंटर था वो कहाँ था? Army public school Dehradun. जी हाँ दोस्तों, आर्मी पब्लिक स्कूल देहरादून में इनका क्या था, एग्जाम होने वाला था, जो कि कब होने वाला था? जिन दोस्तों का देहरादून में एग्जाम था उन सभी का एग्जाम कहाँ चला गया? बेंगलुरु में चला गया। टू ए एस सी बेंगलुरु में एग्जाम होगा। अब इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हो, चाहे आपका कहीं पे भी एग्जाम हो, चाहे आपका राजस्थान में हो, चाहे आपका पठानकोट में हो, चाहे आपका हरियाणा, यूपी, बिहार, झारखंड, जम्मू, कहीं पे भी हो, सभी का एक ही सेंटर है, वो है two A S C. Two A S C Bengaluru आपका एग्जाम सेंटर रहने वाला है। चाहे वो ड्राइवर हो, चाहे वो लेबर हो, चाहे वो कोई भी पोस्ट हो, ठीक है, सभी का एग्जाम कहाँ होने वाला है? टू ए एस सी बेंगलुरु में होने वाला है। ओके, यहाँ पे देख सकते हो वही है, वही बैकग्राउंड है, वही इमेज है दोस्तों, ठीक है। हालांकि मैंने इनकी पर्सनल डिटेल छुपा दी है, लेकिन मैं आपको बता दूं ये एकदम रियल है, ठीक है। चाहे आपका कहीं पे भी पहले सेंटर हो, लेकिन अब आपको कहाँ पे होगा एग्जाम जो होगा वहाँ पे टू ए एस सी बेंगलुरु में एग्जाम होगा दोस्तों। ओके, उम्मीद करता हूँ आप सभी समझ गए होंगे, ठीक है। तो अब मैं आपको बता दूं सभी का सेंटर चेंज हो गया है। ये थी आज की इम्पोर्टेंट न्यूज़। तो अब सभी के डाउट क्लियर हो गए होंगे, चाहे आपके पास कॉल आया हो, एसएमएस आया हो या ना आया हो, आपका admit card डेफिनेटली आएगा, बाय पोस्ट ही आपका admit card आएगा दोस्तों, ठीक है। पोस्ट ऑफिस में पता करते रहिए। ओके, चाहे आपका कहीं का भी admit card आया हो या ना आया हो दोस्तों, आप सभी के मैं टाइम टू टाइम अपडेट देने के लिए ये टेलीग्राम ग्रुप है, टेलीग्राम को ज़रूर ज्वाइन करना, सबसे फास्ट अपडेट आ जाती है AK DEFENCE ACADEMY पे। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जितने भी कैंडिडेट हैं, अगर फिर भी कोई बदलाव होता है, वैसे अब तो कोई बदलाव नहीं होगा, अब जितने भी कैंडिडेट हैं टू ए एस सी का जिनका भी कॉल लेटर नहीं आया तो टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन करना, सबसे फास्टली अपडेट आती है। इसमें ये अपडेट आएगी, यहाँ पे देख सकते हो कितने कैंडिडेट जुड़े हुए हैं, छः हज़ार चार सौ इकहत्तर कैंडिडेट हैं और 211 मेंबर ऑनलाइन है। तो आपको अपडेट मिलती रहेगी दोस्तों यहाँ पे, ठीक है। तो जितने भी कैंडिडेट हैं वो टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करना, क्योंकि यहाँ पे क्या होगा, सबसे पहले फास्टली अपडेट मिल जाती है दोस्तों। तो जितने भी कैंडिडेट हैं आप सभी के सेंटर चेंज हो चुके हैं, चाहे आपका ड्राइवर का आया हो, कुक का आया हो, बार्बर का, एक लेबर का, ड्राइवर का, किसी भी पोस्ट का आया हो, तो आप सभी के सेंटर चेंज हो चुके हैं। अब राजस्थान वालों को भी बेंगलुरु जाना होगा, हरियाणा वालों को भी बेंगलुरु जाना होगा, जम्मू वालों को भी बेंगलुरु ही जाके एग्जाम देना होगा दोस्तों। ओके, उम्मीद करता हूँ आप सभी के डाउट क्लियर हो गए होंगे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।